नमस्कार, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी चल रही होगी। आज की जो हम सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं मिशन रेलवे वाली, उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं। और आज मैं फिर आपके लिए न्यू पंद्रह क्वेश्चन लेके आया हूँ जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर किया करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये डेली दस मिनट की ही बात होती है, कोई ज़्यादा टाइम मैं आपका नहीं लेता हूँ। दस मिनट में ही आपके लिए मैं पंद्रह क्वेश्चन लेके आता हूँ जो कि आपके हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और डेली हम अगर दस मिनट निकालेंगे General Science के, तो एक दिन हम खुद रियलाइज़ करेंगे जब आप एग्ज़ाम दोगे या मॉक टेस्ट दोगे तो बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से रिपीट हो गए, तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो चलो आज की सीरीज को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? पारसेक किसकी इकाई है? पारसेक किसकी इकाई है? दूरी की, समय की, प्रकाश की, चमक की, चुंबकीय बल की। तो आप हमने जो यूनिट वाली या इकाई वाली पढ़ी थी उसमें पढ़ा था पारसेक किसकी इकाई है? लंबी दूरी होती है उनकी इकाई है। समय की तो क्या होता है? सेकंड होता है, और प्रकाश की चमक की अलग होता है। तो ये पारसेक किसका हो जाएगा? दूरी का हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में कौन सा सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन सा मतलब गलत जोड़ा है, कौन सा सही नहीं है? डेसिबल ध्वनि की प्रबलता होती है, सही बात है। अश्व शक्ति इसको हॉर्स पावर बोलते हैं, ये शक्ति की पावर की होती है, ये भी सही है। समुद्री मील को किस मेजरमेंट करते हैं? कि समुद्री मील दूरी की इकाई है, ये भी सही बात है। सेल्सियस को उष्मा की इकाई है, ये गलत है। उष्मा की इकाई सेल्सियस नहीं होता, उष्मा की इकाई आपको पता है जूल होती है, तो ये गलत है। Option D is the correct answer हो जाएगा, ये गलत है इसमें से, सही है। ल्यूमेन, ल्यूमेन किसका मात्रक है? आपको पता होगा ल्यूमेन उस यूनिट वाली क्लास अगर आपने देखी है तो आपको याद होगा। ज्योति तीव्रता का गलत, ज्योति फ्लक्स का करेक्ट आंसर। ए बी दोनों नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं होगा। ज्योति फ्लक्स कहा जिसको बोलते हैं कैंडला की इंटेंसिटी होती है, ल्यूमेन ज्योति फ्लक्स का मात्रक होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पास्कल, पास्कल किसकी इकाई है? पास्कल किसका यूनिट है? आर्द्रता का नहीं, दाब का, वर्षा की, तापमान की। तो दाब का सही यूनिट क्या होता है? पास्कल होता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option B is the right answer. Next question की बात करते हैं। अब ये क्वेश्चन थोड़े बायो के हैं। निम्नलिखित के बारे में निम्न में कौन सा कथन सही नहीं है? आपको सही नहीं क्वेश्चन पूछा है। कोशिकाओं के आकार और अमाप विशिष्ट कार्य से संबंधित होते हैं, सही है ये तो। कुछ कोशिकाओं के बदले आकार होते हैं, सही है। प्रत्येक कोशिका में निष्पादन की अपनी क्षमता होती है, ये भी सही है। सभी देह ऊतकों में एक ही प्रकार की कोशिकाएं विद्यमान होती है, ये गलत है। तो इनमें सही नहीं पूछा है तो ये सही आंसर हो जाएगा, option D is the right answer. सभी देह ऊतकों में एक प्रकार की कोशिकाएं विद्यमान है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग पादप कोशिका में पाया जाता है किंतु जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है? इनमें से जंतु कोशिका में कौन सा नहीं पाया जाता है? क्लोरोस्पा, chloro, chloroplast, chloroplast, ribosome, mitochondria, endoplasmic reticulum. तो सही आंसर पता है इसका क्या होगा? क्लोरोपाल, क्लोरो, क्लोरोप्लास्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। Option B A is the right answer, जो कि कोशिका पाद, कोशिकांग पादप कोशिकाओं में तो पाया जाता है परंतु जंतु कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option A is the right answer है। कोशिका का जीवित अंश जिसको जीव द्रव्य कहलाता है, इसे किससे बना होता है? जीव द्रव्य कहलाता है वो किससे बना होता है? केवल कोशिका द्रव्य से, केवल कोशिका, कोशिका द्रव्य, केवल कोशिका द्रव्य, केवल केंद्रक द्रव्य, कोशिका द्रव्य और केंद्रक द्रव्य, कोशिका द्रव्य, केंद्रक द्रव्य और अन्य कोशिकांग। तो सही आंसर क्या होता है? Option D is the right answer. जो जीव द्रव्य बना होता है हमारा सबसे मिलकर बनता है, कोशिका द्रव्य, केंद्रक द्रव्य और अन्य कोशिकांग से भी मिलकर बना होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अस्सी परसेंट से अधिक कोशिका सेल में क्या पाया जाता है? अस्सी परसेंट से अधिक क्या? प्रोटीन, चर्बी, खनिज और जल। तो आपको सबको पता है हमारे शरीर में सबसे ज़्यादा किसकी मात्रा है? जल की मात्रा है। तो सही आप ऑप्शन क्या हो जाएगा? D is the right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में किस कोशिकाओं में नाभिक नहीं होता है? इसमें यह पूछा है कि किसमें नाभिक नहीं होता है? मूल रोम कोशिका, लाल रक्त कोशिकाएं, प्लेटलेट या मोनोसाइट। इसका सही आंसर पता है क्या हो जाएगा? जो हमारी आरबीसी होती है, जो हमारी आरबीसी होती है, रेड वो ब्लड होते हैं, रेड ब्लड होते हैं, लाल रक्त कोश, रेड ब्लड सेल होते हैं ना, लाल रक्त कोशिकाएं होती है ना, उसमें नाभिक नहीं होता है। तो इसका right answer option B is the right answer होगा इसमें। निम्नलिखित में कौन से कोशिकाओं के आत्मघाती बे कहा जाता है? इनमें से कौन सी कोशिका को आत्मघाती बे कहा जाता है? कौन सी होगी? लाइसोसोम्स, राइबोसोम्स, डिक्टोसोम्स, फेगोसोम। तो सही आंसर पता है क्या है? Option B, sorry option A is the right answer हो जाएगा। लाइम, इसका ना लाई, लाइसोसोम्स है ना, ये आत्मघाती बे कहलाते हैं। लाइसोसोम्स क्या कहलाते हैं? आत्मघाती बे कहलाते हैं। निम्नलिखित कोशिका अंगों में से कौन सा एक अर्धपारगम्य है? इनमें से कौन सा अर्धपारगम्य है कोशिका में? कोशिका झिल्ली, प्लाज्मा झिल्ली, कोशिका भित्ति और केंद्रक। तो इसका सही आंसर कितना है, क्या हो जाएगा?
इसका सही आंसर हो जाएगा option A is the right answer. केंद्रक क्या है? एक अर्धपारगम्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में से किसको कोशिका सेल का पावर प्लांट कहा जाता है? पावर प्लांट इसमें कौन सी कोशिका को पावर प्लांट कहते हैं? अगर आपने थोड़ी सी General Science सही से पढ़ी तो आप आइडिया लगा सकते हो। गोल, गोल्जिकाय, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम्स, लाइसोसोम। तो पावर प्लांट आपको पता है कि माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर प्लांट कहा जाता है। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option B is the right answer हो जाएगा इसका। कोशिका भित्ति, कोशिका का शक्ति स्रोत क्या है? कोशिका का शक्ति स्रोत पूछा है आपसे, शक्ति कहाँ से मिलती है? पावर को सही तो को शक्ति बोलते हैं, पावर को शक्ति बोलते हैं, तो माइटोकॉन्ड्रिया भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ना कोशिका भित्ति होगा, ना राइबोसोम्स होगा, ना न्यूक्लियस होगा। कोशिका का शक्ति स्रोत क्या होगा? माइटोकॉन्ड्रिया ही इसका राइट आंसर होगा। मानव शरीर में मौजूद निम्नलिखित कोशिकाओं में से किस माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता? इनमें से किस में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है? तो आपसे ये पूछा है, लाल रक्त कोशिकाओं में, यकृत कोशिका में, मांसपेशियों में, श्वेत रक्त कोशिकाओं। तो लाल रक्त कोशिकाओं में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता। Option A is the right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में कोशिका का नियंत्रक केंद्र कौन है? आपसे पूछा कि कोशिकाओं का जो कंट्रोल करने वाला केंद्र या सेंटर है वो कौन सा होता है? तो केंद्रक ही कोशिकाओं को कंट्रोल या नियंत्रण करने वाला केंद्रक होता है। ना प्लाज्मा होता है, ना लाइसोसोम्स होता है, ना क्रोमोसोम्स होता है। इनमें सही आंसर क्या होगा? Option A is the right answer हो जाएगा। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन आपके लिए सोलह क्वेश्चन हो गया आज। निम्नलिखित की कोशिका सूक्ष्म जीव कोशिका है, इनमें से कौन सी कोशिका सूक्ष्म सूक्ष्मतम जीव कोशिका, सूक्ष्मतम सबसे छोटी कौन सी है? Bacterium, bread mould, mycoplasma, virus. तो सबसे छोटी क्या है? Mycoplasma. Option C is the right answer. Mycoplasma is the सूक्ष्म जीव कोशिका है। तो ये आज के हमारे सोलह क्वेश्चन थे। उम्मीद करता हूँ सीरीज आपको पसंद आई है। तो कल एक नई सीरीज के साथ मिलेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, धन्यवाद, बाय।